सुबेरा उसी समय जिंदगी में आता है जब Jesus आता है। व्यवस्था का बंधन यीशु ने खोल दिया। तूने सिर्फ और सिर्फ यीशु पर भरोसा किया है। आप सभी मेरे मित्रों को, दर्शकों को, विश्वासियों को और हमारे पार्टनर्स को यीशु मसीह के नाम में मेरा शालोम। जब से ये कार्यक्रम चल रहा है तब से हजारों कॉल्स मेरे पास आई हैं, न जाने कितने पत्र आए हैं, कितने व्हाट्सएप आए हैं, और इन सब से मैंने एक बात जान लिया है कि बहुत से लोगों को Blessing, आशीष, मिराकल्स नहीं मिल रहे हैं। वे बार-बार प्रार्थना कराते हैं, बार-बार कार्यक्रम देखते हैं, ये सब अच्छी बातें हैं, लेकिन यीशु मसीह के नाम में आपसे कहना चाहता हूँ कि जब हम सही अर्थों में वचन के अनुसार मसीही जीवन जीने लगते हैं, मैं आज के कार्यक्रम में Matured Christian Life की बात करना चाहता हूँ। यीशु मसीह ने हमें क्रिश्चियन नहीं बनाया, लेकिन क्रिश्चियन बनने से ऊपर भी एक वर्ड बोला, चेला बनने के लिए। और यीशु मसीह ने यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके 15 अध्याय में बहुत ही गहरी बात कही। सच ये है कि मसीही जीवन एक गहरा मसीही जीवन होना चाहिए। जब परमेश्वर के साथ हम बने रहते हैं, ऐसे बने रहते हैं, ऐसे नहीं, ऐसे बने रहते हैं। जब मजबूत रिश्ता होता है और जब हम बिब्लिकल तरीके से बिलीवर्स लाइफ जीते हैं, तब हमें कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आज बहुत सारे लोग लाइन में खड़े हुए हैं, हमें प्रार्थना कराना है, हमें छू लेना है, भाई रंजीत हम पर हाथ रख दीजिए।
There is no magic. मेरे पास कोई कुछ भी मैजिक नहीं है। परमेश्वर के वचन के अनुसार जो चलेगा, जो आज्ञा मानेगा और जिसका नया जन्म होगा। Are you listening me? आज बहुत से लोग हैं जो क्रिश्चियनिटी में आ चुके हैं, लेकिन उनका आज तक नया जन्म नहीं हुआ। उन्होंने परमेश्वर के राज्य में अभी तक खाना नहीं खाया। परमेश्वर के राज्य की आशीषों को वास्तविक अर्थों में नहीं जाना। यदि मैं hindi में इस तरीके से कहूं कि समुद्र के किनारे तो टहल रहे हैं, समुद्र के अंदर कभी नहीं गए। परमेश्वर की आशीषें अनलिमिटेड हैं, अनलिमिटेड, अथाह हैं। आप इतना ले सकते हैं कि आप लेते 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 थक जाएंगे। मैं तो अपने बारे में भी आपसे ये कहना चाहता हूं यीशु मसीह के नाम में कि मैंने अभी तक परमेश्वर की उन संपूर्ण आशीषों को अभी तक पूरी तरह नहीं पाया है। मुझे अभी भी कभी-कभी खालीपन लगता है। और एक और बात बताऊं आपको, आज मैं आपसे दिल से बात कर रहा हूं क्योंकि मैं आपसे बहुत प्रेम करता हूं। इस कार्यक्रम का एक ही मकसद है कि आप परमेश्वर की उन आशीषों को जो यीशु मसीह ने हम तक दे दी है उसको पूरी तरह प्राप्त करें। आप धन्य कहलाएंगे। मेरे साथ कहिए, अब मैं धन्य कहलाऊंगा, मैं आशीषित कहलाऊंगा। अब्राहम की आशीष मेरे जीवन में बनी रहेगी। हरियाली मेरे लिए है। हालेलुया बोलना शुरू करिए। अपने मुंह को खोलिए, जहां भी आप कार्यक्रम को देख रहे हैं, बोलिए बोलिए बोलिए, hallelujah, I belong to Jesus. कई बार कहिए इसे, I belong to Jesus. चंगाई के वचन को बोलिए, समृद्धि के वचन को बोलिए, परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं को बोलिए। एक बात और बताऊं आपको, यीशु मसीह के नाम में गारंटी है, गारंटी। जब यीशु मसीह बात करता था अपने दिनों में तो वो कहता था, मैं तुमसे सच सच कहता हूं, सच सच मेरा परमेश्वर झूठ नहीं बोलता। उसने निर्गमन 15 अध्याय के अंदर कह दिया, I am the Lord who healeth thee, यानी वो चंगा करेगा ही, वो छुटकारा देगा ही। उसने कह दिया है तो ये चीजें हो करके रहेंगी। टी एल ऑसबॉर्न विश्व के बहुत ही महान हीलिंग मिनिस्टर, हीलिंग इवेंजलिस्ट थे। वे कभी-कभी मुझे अपना गिफ्ट भेजते थे, ख़ास तौर से क्रिसमस के समय अपनी अच्छी पुस्तकों को मेरे पास भेजते थे। टी एल ऑसबॉर्न ने अपनी किताबों के द्वारा और अपने जीवन से मुझे बहुत प्रभावित किया। जो दुर्बल करने वाली आत्मा का राज है, मैंने टी एल ऑसबॉर्न की ही पुस्तकों से सीखा। उन्होंने तीन बातें बताई जो आज के कार्यक्रम में मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। पहली बात, उन्होंने चंगाई के लिए महत्वपूर्ण बात कही। पहली बात, आप जो अपने बारे में कहते हैं वो सच नहीं है। आप सोचते हैं कि आप सच कहते हैं, नहीं, वो फैक्ट है। F A C T, fact. शैतान जो आपके बारे में कहता है वो भी सच नहीं है, लेकिन बाइबल जो आपके बारे में कहती है वही सच है। तो बाइबल ये कहती है कि मैं तुम्हारे लिए ऐसा करूंगा, निश्चय तुम आशीष पाओगे। हग्गै नबी में लिखा हुआ है कि आज के दिन से मैं तुम्हें आशीष दूंगा, तो मैं दूंगा। मरकुस 16:16 में लिखा हुआ है कि विश्वास करने वालों के ये चिन्ह होंगे कि वे दुष्ट आत्माओं को निकालेंगे। क्या होगा? जो विश्वास करेगा वो दुष्ट आत्मा निकालेगा या दुष्ट आत्मा उसके अंदर रहेगी? I am serious about it. Gospel जो है वो फुल ऑफ लाइफ है। गॉस्पेल में क्रांतिकारी सामर्थ्य है। गॉस्पेल जिंदगी को बदल देता है। ये वो सुसमाचार है जिसके लिए पौलुस ने कहा कि मैं सुसमाचार से नहीं लजाता। ये वो पौलुस बात कर रहा है जिसने सुसमाचार के, सुसमाचार प्रचार करने के लिए मार खाई, जेल गया, घसीटा गया, पत्थरवाह किया गया। सच तो यह है कि हमने अभी तक वो दुख नहीं उठाया जो पौलुस ने उठाया। पौलुस ने सुसमाचार प्रचार करने की कीमत चुकाई। तो आज मैं थोड़ी देर के लिए भजन संहिता 112 से आपसे बात करना चाहता हूं। भजन संहिता 112 में हर विश्वासी के लिए वो कैसे आशीषित हो सकता है उसका रहस्य पाया जाता है। पहले पद में लिखा है, क्या ही धन्य है वह पुरुष जो यहोवा का भय मानता है। वंडरफुल, भय मानता है।
जो यहोवा का भय मानेगा, जो परमेश्वर के भय में रहेगा। यीशु ने कहा कि धन्य हैं वे जो नम्र हैं, वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। मॉल का मालिक कौन होना चाहिए? बिग बाजार का मालिक कौन होना चाहिए? बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स का मालिक कौन होना चाहिए? अच्छा साइंटिस्ट कौन होना चाहिए? आज अमेरिका में जो सबसे धनी लोग हैं वे कौन लोग हैं? ये वे लोग हैं जो परमेश्वर का भय मानते हैं। हमारे देश में ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? हमारे उत्तर भारत की मैं बात करता हूं, क्यों नहीं हो रहा है? मछली का बिजनेस, समुद्र की जो मछलियां हैं उनका बिजनेस किसके हाथ में होना चाहिए? बड़े-बड़े बिजनेस जो आज दुनिया में चल रहे हैं, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों का मालिक किसको होना चाहिए? जब हम लोग मिशन में थे तो लोग केवल इतना ही सोच पाते थे, टीचर बन जाओ, एएनएम बन जाओ या नर्स बन जाओ, बहुत ज़्यादा हो गया तो बीए बीएड कर लो, लेक्चरर बन जाओ। इससे ज़्यादा उनका कोई दर्शन नहीं था। लेकिन यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर कुछ अद्भुत लिखा हुआ है। वह पुरुष जो यहोवा का भय मानता है और उसकी आज्ञाओं से अति प्रसन्न रहता है। आज्ञाओं से, आज्ञा मानने वाले, वाले विश्वासी, obeying believers, obedient believer, let me say like that. क्या आप आज्ञा मानने वाले विश्वासी हैं? मेरी बहुत आलोचना होती है, मैं जानता हूं। जब मैं दस परसेंट की बात करता हूं, उदारता की बात करता हूं, भेंट देने की बात करता हूं, लोग मेरी आलोचना करते हैं, भाई वो भाई रंजीत केवल देने के बारे में सिखाते रहते हैं, केवल पैसा मांगते रहते हैं। लेकिन आज्ञा मानने से ही आशीष आती है। आज जितने लोग मुझसे जुड़े हुए हैं और जो आशीषित हो रहे हैं, जो घूरे पर से उठ करके आज चट्टान पर आ चुके हैं, आज वे लोग जो अधिकारी बन चुके हैं। मैं एक अधिकारी का नाम आपको नहीं बताना चाहता, केवल उसके जीवन के बारे में मैं बताऊंगा। उसकी, उसकी मम्मी ने मुझे जब प्रार्थना निवेदन दिया, आज से कई साल पहले, कम से कम पच्चीस साल पहले, पच्चीस साल पहले तीन हजार रुपया दान आज के दस हजार से भी ज़्यादा था। उसने लिफाफे में एक छोटे से स्लिप पर अपने बेटे की और अपनी बेटी की प्रार्थना निवेदन को लिखा और लिफाफे में वाइट लिफाफा था जिसमें उसने तीन हजार रुपये का सीड बोया। और आपको मालूम, देखते देखते उनका बेटा एक बड़े सी गवर्नमेंट कंपनी में मैनेजर हो गया।
उनकी बेटी की शादी एक बहुत बड़े ऑफिसर से हुई। आज्ञा मानने वाले विश्वासी, बात केवल देने की नहीं है, हर बात में आज्ञा मानने की जरूरत है। क्या आप परमेश्वर की पवित्रता में चल रहे हैं? क्या आप यीशु मसीह के धार्मिकता में चल रहे हैं? क्या आप वचन में बने हुए हैं? क्या आप विश्वासियों की संगति में बने हुए हैं? कुछ लोगों को तो मैं समझाता हूं कि उन्हीं उन्हीं कलीसियाओं में जाओ जहां पवित्र आत्मा कार्य कर रहा है, वो मेरी कुछ नहीं सुनते। मृतक चर्च में जब आप जाएंगे आप और मर जाएंगे, लेकिन लाइफ भरे चर्च में आप कैसे जाएंगे जहां पवित्र आत्मा कार्य कर रहा है, जहां उसका बहाव हो रहा है? ऐसी जगहों से जुड़ने से आप आशीष पाते हैं। दूसरे पद में लिखा हुआ है, उसका वंश पृथ्वी पर पराक्रमी होगा। ओ I love it. वंश, आपके बच्चे, आपकी बेटी, आपका दामाद, आपके नाती पोते पराक्रमी होगा। पराक्रमी का अर्थ समझते हैं? पावरफुल होगा, पावरफुल, डायनेमिक होगा, प्रभावशाली होगा, धन्य कहलाएगा, संपन्न कहलाएगा, Prosperity से भरा हुआ होगा। उसे उसके हाथ में चाबी होगी, चाबी, अधिकार की चाबी होगी। वो जिधर भी देखेगा चीजें ऐसे होने लगेंगी, जिधर भी जाएगा चीजें ऐसे होने लगेंगी। God want to bless your family. कुछ लोग तो बिल्कुल सुनना नहीं चाहते, कुछ करना नहीं चाहते, कदम बढ़ाना नहीं चाहते। बस वो ये सोचते हैं कोई उनके लिए प्रार्थना करता रहे, कोई उनके लिए वचन देता रहे। जो आज्ञा मानेगा वो पराक्रमी बन जाएगा। आप पॉलिटिक्स में पराक्रमी बनना चाहते हैं, आप बिजनेस में पराक्रमी बनना चाहते हैं, आप खेल की दुनिया में पराक्रमी बनना चाहते हैं, आप किस चीज़ में पराक्रमी बनना चाहते हैं? आप साइंस की दुनिया में पराक्रमी बनना चाहते हैं? आपके पास टैलेंट है, टैलेंट रह कर भी बहुत से लोग उन्नति नहीं कर पाते। मैंने बहुत सारे टैलेंटेड लोगों को देखा है।
टैलेंट के ऊपर जब गॉड की आशीष आती है तब आप Prosperity में आते हैं, पराक्रमी बनते हैं। और एक और बहुत बड़े रहस्य की बात यहाँ लिखी हुई है, सीधे लोगों की संतान आशीष पाएगी। सीधे लोगों का उल्टा क्या हुआ? टेढ़ा लोग। जो लोग टेढ़ी चाल चलते हैं, छल कपट करते हैं। मैंने देखा है क्रिश्चियन जगत के अंदर भी बहुत सारे लोग ठगी का काम करते हैं। हम तुमको नौकरी दिला देंगे, हम तुमको अपॉइंटमेंट करा देंगे, हम तुम्हारे साथ ऐसा कर देंगे, इतना पैसा दे दो, गलत गलत लेटर हेड छाप लेते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ, सीधे लोग जो चलते हैं, और सीधाई कहाँ से आती है? सीधाई पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से आती है। God want to release righteousness in your life. धार्मिकता को परमेश्वर आपके जीवन में उंडेल देना चाहता है, क्योंकि सीधे लोगों का मन अच्छा होता है, और जब मन अच्छा होता है तो आशीष अच्छी मिलती है। तीसरा पद, भजन संहिता 112 से प्रचार कर रहा हूं। तीसरा पद, उसके घर में धन संपत्ति, क्या धन संपत्ति घर में धन संपत्ति रहती है और उसका धर्म सदा बना रहेगा। वंडरफुल, ओ my God. धन संपत्ति रहती है, अभाव नहीं रहता है। केवल धन नहीं रहता, संपत्ति भी रहती है। ध्यान दें, आज के कार्यक्रम में मैं उन लोगों से बात करना चाहता हूं जो किराए के घरों में रह रहे हैं। धन संपत्ति, यीशु मसीह के नाम में मैं कहना चाहता हूं कि धन संपत्ति आपके घर में रहेगी, धन ठहरा रहेगा। धन दो प्रकार का होता है। बहुत से लोग कमाते तो हैं लेकिन धन ठहरता नहीं, वो बह जाता है। लेकिन जब आप परमेश्वर का भय मानेंगे, आपके घर में धन ठहरा रहे। आप संचित कर सकते हैं, आप बड़े-बड़े निवेश कर सकते हैं, आपका धन मल्टीप्लाई होने लगेगा। Financial blessing will flow in your house and financial blessing will go from your house. Financial blessing बहुत बड़ी Blessing है। कुछ लोग सोचते हैं Christian Life में गरीबी, यीशु मसीह तो गरीब था। नहीं नहीं जी, यीशु मसीह गरीब नहीं था। उसके कंगाल हो जाने से हम धनी हो गए। हर विश्वासी को धनी होना चाहिए, संपन्न होना चाहिए, संपत्ति रहेगी।
संपत्ति कैसे आएगी? परमेश्वर की आशीष से आएगी। आप बड़े-बड़े फ्लैट खरीद सकते हैं, जमीनें खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी डील कर सकते हैं, आप महान बन सकते हैं, लेकिन ये सब कुछ सच्चाई से चलेगा और उसका धर्म सदा बना रहेगा। हेलो, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, ये जो धर्म वर्ड है यहाँ पर, ये धार्मिकता है। धार्मिकता बनी रहेगी। जहाँ धार्मिकता है वहीं धन है। मैंने और मेरे परिवार ने इस रहस्य को बहुत देर से जाना, लेकिन जब मैंने जान लिया तब से प्रभु ने अभाव के संसार से निकालकर हमें संपन्नता के संसार में लाया। कभी-कभी मैं अपने माता-पिता को याद करके हजार आंसू रोता हूँ। काश हमारे पूर्वज, हमारे माता-पिता इस रहस्य को जान गए होते। वे धनी होने के बावजूद भी सब कुछ उन्होंने खो दिया। लेकिन मित्रों, आज हम Prosperity उत्सव मना रहे हैं। आज हमारे हाथ खाली नहीं है। हमारे घर में आज परमेश्वर की आशीष बह रही है। हम अच्छा खाना खा सकते हैं, अच्छा कपड़ा पहन सकते हैं, अच्छी दुनिया में रह सकते हैं। दुनिया का सुख भोग हमारे पास है। इसका मतलब ये नहीं कि हम विलासिता का जीवन जी रहे हैं, नहीं। आप देख सकते हैं मेरा जीवन कितना साधारण है, लेकिन आपको बताना चाहता हूँ हम तृप्त हैं। संतोष धन हमारे पास है, भक्ति हमारे पास है, उद्धार हमारे पास है, धार्मिकता हमारे पास है, क्योंकि हम परमेश्वर की हरियाली में प्रतिदिन जीवन व्यतीत कर रहे हैं। चौथे पद में लिखा हुआ है, सीधे लोगों के लिए अंधकार के बीच में ज्योति उदय होती है। वह अनुग्रहकारी, दयावंत और धर्मी होता है। जो पुरुष अनुग्रह करता और उधार देता है उसका कल्याण होता है। वह न्याय में अपने मुकदमे को जीतेगा। आज के कार्यक्रम में मैं उन भाई बहनों के लिए प्रार्थनाएं करना चाहता हूं जो कोर्ट केस लड़ रहे हैं। कोर्ट केस में बहुत पैसा खर्च होता है और कभी-कभी न्याय नहीं मिल पाता, लेकिन जब परमेश्वर यहोवा आपका मुकदमा लड़ने लगेगा, आपको न्याय मिल जाएगा और आपका केस लंबा नहीं चलेगा। मैंने न जाने कितने लोगों के लिए प्रार्थनाएं की हैं और उनके संग 24 आवर्स मिरेकल्स हुए हैं। जब वो नेक्स्ट डेट पर गए केस कैंसिल हो गया, विजय की घोषणा हो गई, जज ने अद्भुत तरीके से उनके फेवर में लिख दिया। आज यीशु मसीह के नाम में आपसे कहना चाहता हूं, आपका न्याय आपको मिलने वाला है। आप कोर्ट के झंझटों से, शत्रुओं के बैरियों के जाल से छुड़ाए जा रहे हैं। आइए प्रार्थना करें। प्यारे प्रभु, आज सुबह मैं तेरा धन्यवाद करता हूं क्योंकि तू न्याय करने वाला परमेश्वर है, तू अनाथों और विधवाओं का न्याय चुकाने वाला परमेश्वर है। और मैं यीशु मसीह के नाम में कहता हूं, वे भाई बहन जो कोर्ट केस लड़ते लड़ते थक गए हैं, उनका लाखों रुपया प्रभु बर्बाद हो चुका है, ऐसे के जीवन में तेरी शांति आ जाए, तू इनका मुकदमा लड़। Lord, I surrender all the court cases my people are facing in the name of Jesus. और मैं कहता हूं प्रभु, धन जो वेस्ट हो रहा है, जो बर्बाद हो रहा है, पैसे जो बर्बाद हो रहे हैं, नौकरी के पीछे जो पैसे बर्बाद हो रहे हैं, विवाह के झंझटों से जो पैसे बर्बाद हो रहे हैं, बिजनेस में जो पैसे बर्बाद हो रहे हैं, अंधकार की वो शक्तियां, वे दुष्ट आत्माएं जो पैसों को बर्बाद कर रही हैं, यीशु मसीह के नाम में मैं तुम्हें आज्ञा देता हूं, हर जगह से हमारे लोगों से अपना हाथ हटा ले और तेरे एंजेलिक सपोर्ट को मैं रिलीज करता हूं और कहता हूं प्रभु, हर विश्वासी के जीवन में भजन संहिता 112 पूरा हो जाए। प्रभु सबको आशीष दे और सबको अपने आनंद से भर दे, यीशु के नाम में, आमेन, आमेन।